S. Chand presents educational video lectures as per the new UGC CBCS curriculum, absolutely free. Difficult science concepts made easy. Study anywhere, anytime.
Physics at high pressure के बारे में तो हम अक्सर पढ़ते आए हैं और physics में अलग-अलग जगह पर हमने हाई प्रेशर से रिलेटेड बहुत कुछ स्टडी किया है। लेकिन क्या हो कि अगर हम physics के फिनोमिना low pressure पर स्टडी करें, क्या हमें low pressure की ज़रूरत पड़ती है और ये low pressure कैसे अचीव किया जा सकता है? Hello everyone, I am doctor Sachin Kumar, welcome to S Chand academy. तो आज का हमारा टॉपिक है physics एट low pressure. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये सीखेंगे कि physics एट low pressure में ओवरऑल हम low pressure अचीव कैसे कर सकते हैं। कि हमारे पास ये एटमॉस्फेयर है, हमारे पास वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, so how could we achieve low pressure at all. And second thing, हम उस low pressure को मेज़र कैसे करेंगे कि हम कितना low pressure तक जा चुके हैं। अगर आप इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप एस चंद पब्लिशिंग की इस बुक को रेफर कर सकते हैं। इस बुक की ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's begin. एक बेसिक सा एग्जांपल मैं आपको दे सकता हूं कि अगर आपको low pressure किसी तरीके से अचीव करना हो तो वो आप कैसे अचीव कर सकते हैं। आपने बेसिकली देखा है कि कुछ जो मेडिकल सिरिंज हमारे पास आती हैं, वो जो सिरिंज है वो क्या होती है कि ओवरऑल अगर आप उसका जो होल है उसको एक तरफ से बंद कर दो एंड then उसको ज़ोर लगाकर खींचो, तो ओवरऑल क्या है कि आपने उसके अंदर एयर की एंट्री नहीं होने दी एंड उसके अंदर एक वैक्यूम या ओवरऑल हम कह सकते हैं कि not absolute vacuum but एक low pressure क्रिएट हो जाता है। तो इस तरीके से ये तो हुआ कि एक एक्सपेरिमेंट के आपने उसमें एक सिरिंज के अंदर low pressure जो है वो आपने क्रिएट कर लिया। बट आप जनरली अगर किसी एक्सपेरिमेंट में आपको low pressure की ज़रूरत है, आजकल आपने देखा होगा कि जो नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से जो क्या कहते हैं कुशन्स वगैरह, पिल्लो वगैरह जो पैक होकर आते हैं, वो भी सक्शन करके उसको वैक्यूम से बिल्कुल स्क्वीज़ करके छोटे से साइज़ में कन्वर्ट करके फिर डिलीवर किया जाता है। तो ओवरऑल हमें इस चीज़ की बेसिकली ज़रूरत है कि हम कहीं से एयर को पंप आउट करके वहाँ पर low pressure क्रिएट कर सकें। तो सबसे पहले इसका जो फर्स्ट मेथड है और जो कि मोस्ट मोस्ट पॉपुलर आपके पास मेथड है वो होता है आपके पास Rotary Pump.
एक Rotary Pump जो है ये एक सिंपलेस्ट मशीन है जिसका यूज करके आप कहीं पर वैक्यूम क्रिएट कर सकते हो। ओवरऑल वैक्यूम से मेरा मतलब एक एब्सोल्यूट वैक्यूम क्रिएट करना नहीं है, वो हम यहाँ पर इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है कि हम बिल्कुल एब्सोल्यूट वैक्यूम क्रिएट करें, क्योंकि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसमें कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स रहते ही हैं। तो कंसीडर कीजिए कि अगर आपके पास आ, कुछ वॉल्यूम के अंदर वन मोल गैस है, तो आपने वन मोल की जगह वहाँ से हाफ मोल गैस को बाहर निकाल दिया, तो that is a kind of partial vacuum. तो हम पार्शियल वैक्यूम जो है वो अचीव कर पाते हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि किसी तरीके से बाहर के एटमॉस्फेरिक प्रेशर से लड़ते हुए अंदर के मॉलिक्यूल्स को हम बाहर फेंकना शुरू करें। तो उसके लिए बेसिक एक टेक्निक यूज़ की जाती है कि जिसको हम कह रहे हैं Rotary Pump. तो इसमें क्या होता है कि जस्ट कंसीडर कि इसमें आपके पास एक इनलेट पाइप है और एक आपके पास आउटलेट पाइप है, और ये आपके पास एक इस तरीके का इसमें एक चैम्बर है। तो इसमें एक व्हील होता है जो कि इसके सेंटर पे नहीं होता है। So I can draw this like this. Now इसके व्हील के साथ अब यहाँ पर कुछ इसमें नीडल्स लगी होती हैं जो कि जनरली इसके सरफेस से टच में रहती हैं, लाइक this. अब यहाँ पर दो तरह के फिनोमिना हो सकते हैं। आइदर हम यहाँ पर इसमें किसी तरह का स्प्रिंग मैकेनिज्म यूज़ करें जिसके थ्रू हम इसको पुश्ड स्टेट में रखें कि ये बाहर रहें, या कुछ स्मार्ट डिज़ाइंस में ऐसा भी किया जा सकता है कि only because of centrifugal force ये जो आपकी नीडल्स हैं ये बाहर की तरफ जाएं और सरफेस से टच में रहें। तो अब क्या होता है कि हमने यहाँ पर ओवरऑल इतना गैस का वॉल्यूम, जो कि ये हमारे पास इनलेट है, इनलेट से कुछ गैस यहाँ पर एंटर की, तो हमने यहाँ पर इसे इतने वॉल्यूम में कैप्चर कर लिया। फिर जैसे ये व्हील घूमेगा आपका इन दिस डायरेक्शन, तो वैसे वैसे ये जो वॉल्यूम है वो अगले कंपार्टमेंट में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इन दो नीडल्स के बीच में ये कैप्चर होके आगे चला जाएगा, एंड उसके बाद नेक्स्ट कंपार्टमेंट में जो कि पिछले वाले से छोटा है साइज में। तो ओवरऑल क्या है कि हम इसे कंप्रेस कर देते हैं, एंड फाइनली जब हम उसे कंप्रेस करते हैं तो उसके अंदर प्रेशर ज़्यादा होता है और वो रिलीज होने के लिए या वापस एक्सपेंड होना चाहता है। तो फाइनली जब हम इसको लास्ट स्टेज पर लेकर आते हैं जो कि आपका आउटलेट पाइप के पास है, देन जस्ट बिकॉज हम उसे कंप्रेस कर चुके हैं, वो गैस बहुत तेज़ी से बाहर की तरफ निकलती है। सो, इस तरीके से एक Rotary Pump, एक सिंपल मशीन जो है वो आपका vacuum, partial vacuum I should say, वो अचीव करने में आपकी हेल्प करती है। तो ये हमारा सबसे पहला जो सिंपलेस्ट मशीन है वैक्यूम को अचीव करने के लिए। अब इसके बाद हमारे पास Diffusion Pump होता है। Diffusion Pump क्या करता है? Diffusion Pump को ओवरऑल ये मान के चलिए कि Rotary Pump की भी ज़रूरत होती है, ठीक है। तो ये एक बेसिक फिनोमिना आपको समझना चाहिए। ये जो है ये बहुत ज़्यादा वैक्यूम की कंडीशन या बहुत ज़्यादा हम कहें कि low pressure की कंडीशन तक नहीं जा पाता, तो इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं एक हद तक। उसके बाद जब एयर की डेंसिटी बहुत कम हो जाती है, उसके बाद ये अगर छोटे कंपार्टमेंट में जाए भी तो भी वो गैस पुश होकर बाहर की तरफ नहीं निकलती है। तो ये एक अपना, अ, एक मैक्सिमम पंपिंग कंडीशन तक वर्क कर सकता है। उसके बाद ये जो है वो स्टॉप हो जाता है, इसकी फंक्शनिंग उससे आगे नहीं हो पाती। तो हमें उसके बाद क्या चाहिए? उसके बाद हमें Diffusion Pump चाहिए। सो लेट अस डिस्कस कि Diffusion Pump में क्या होता है। So in case of diffusion pump basically क्या है, एक फिनोमिना हम यूज़ करते हैं जिसमें ऑयल को हम हीट करते हैं, ऑयल वेपोराइज होता है। वेपोराइज होने के बाद वो जैसे ही ऑयल आसपास की जो एयर है उसके कुछ मॉलिक्यूल्स को अपने अंदर कैप्चर कर लेता है एंड फिर हम उसे वॉल्स तक ले जाके किसी तरीके से डाउन ले आते हैं और वहाँ से उसे बाहर फेंक देते हैं। तो ये कंडीशन ओवरऑल हम अचीव करते हैं या इसको हम इस हिसाब से सेट करते हैं। तो लेट्स लुक एट कि ये किस तरीके का इसका डिज़ाइन होता है। तो ओवरऑल इसमें नीचे की तरफ एक आपके पास चैम्बर है जिसके अंदर आपके पास ऑयल है, साथ में इसमें लगा हुआ है आपके पास एक हीटर। तो हीटर जो है वो इस ऑयल को हीट अप कर रहा है। अब इसके वेपर्स जो हैं वो बाहर उठ रहे हैं। अब सबसे पहले आपके पास एक ब्रॉडेस्ट चैम्बर है एंड ये जो ब्रॉडेस्ट चैम्बर है इसकी जो नोजल्स हैं वो एंड में इस तरीके के डिज़ाइन की हैं। ये आपके पास ओवरऑल चैम्बर की आउटर कवरिंग है, फाइन। एंड इसके साथ अब यहाँ पर और भी चैम्बर होंगे और भी इस तरह की स्ट्रक्चर्स होंगी जैसे कि यहाँ पर अंदर हैं, तो उनकी भी इसी तरीके की सिमिलर स्ट्रक्चर होगी जिसमें वो बाहर की तरफ वेपर्स को डायरेक्ट कर रहे होंगे। एंड इसके अलावा फर्दर और भी पाइप्स यहाँ बनाई जा सकती हैं।
जो कि फर्दर इसी तरीके से डायरेक्ट करते हैं। तो जैसे ही हम ऑयल को हीट करेंगे, ऑयल के जो वेपर्स हैं वो यहाँ पर जो भी एयर के मॉलिक्यूल्स होंगे उनको कैप्चर करना शुरू करेंगे। वो कैप्चर करते ही जैसे ही इन नोजल से बाहर आकर इसकी वॉल पर टकराएंगे, अब इनकी वॉल्स को हम बाय यूजिंग वाटर और चिल्ड वाटर, ठीक है, तो किसी तरीके से हम इसको पूरा ठंडा रखेंगे। तो वो ऐसा भी हो सकता है कि समटाइम्स एनवायरनमेंट का ही आपका टेम्परेचर लो हो तब किसी भी चीज़ की आपको ज़रूरत ना पड़े, अदरवाइज़ पानी के फ्लो से, ठंडे पानी के फ्लो से हम इसके आउटर कवरिंग को जो है तो इसको हम ठंडा रखते हैं। फाइनली जब यहाँ पर आपका जो ऑयल है वो वेपर से अगेन लिक्विड स्टेट में आ जाता है और यहाँ से शिफ्ट होकर नीचे जाता है, तो यहाँ पर वो जो मॉलिक्यूल उसने कैप्चर किया है उसे वो छोड़ देता है। तो वो जो मॉलिक्यूल एयर का यहाँ पर है, यहाँ पर हम एक आउटलेट बनाते हैं। तो ये आउटलेट क्या है? ये आउटलेट फर्दर एक low pressure पे है, क्योंकि यहाँ हम एयर का फ्लो नहीं बना सकते या किसी भी तरीके का फ्लो जनरेट नहीं कर सकते, क्योंकि एयर के फ्लो के साथ तो ऑयल के वेपर भी उड़ के आ जाएंगे। तो हम सिर्फ क्या करते हैं, हम यहाँ पर low pressure क्रिएट करते हैं। तो low pressure कैसे क्रिएट करते हैं, हम इससे आगे Rotary Pump लगा देते हैं, तो उससे ओवरऑल इस चैम्बर में low pressure क्रिएट होता है। तो जैसे ही एयर के मॉलिक्यूल्स जो यहाँ पर आते हैं वो प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से, क्योंकि यहाँ low pressure है तो वो आगे की तरफ चले जाते हैं, आगे की तरफ मूव हो जाते हैं, तो जिससे यहाँ पर हाई वैक्यूम अचीव हो जाता है, ठीक है। तो vacuum means overall low pressure हमें यहाँ पर मिल जाता है। तो Diffusion Pump जो है वो काफ़ी एफिशिएंट है, आपको ten to power minus two से ten to power minus four milli bar का low pressure अचीव करने के लिए। इसके बाद आपके पास जो नेक्स्ट है वो है Turbo Molecular Pump. तो Turbo Molecular Pump क्या है, वो इस पंप से भी ज़्यादा एफिशिएंट है, वो और लो वैक्यूम तक अचीव कर सकता है। लो वैक्यूम में तो हम नेक्स्ट जो है वो स्टडी करते हैं कि Turbo Molecular Pump जो है वो कैसे काम करता है। So let's look at it. तो ओवरऑल Turbo Molecular Pump इस चीज़, इस फंक्शन पे बेसिकली प्रिंसिपल पे वर्क करता है कि अगर आप एयर के मॉलिक्यूल्स को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में पुश करते रहो तो उससे क्या होगा कि एयर जो है वो उसी डायरेक्शन में अपना फ्लो बना लेगी। तो एक तरफ अगर हम एक ही तरफ उसको पुश करते रहेंगे तो एक तरफ आपके पास ओवरऑल वैक्यूम की कंडीशन अचीव हो सकती है। तो ये एक कहें कि सिंपलेस्ट काइंड ऑफ डिज़ाइन है। ये आपका Diffusion Pump से भी मान सकते हैं कि ज़्यादा इजी जो है वो आपका डिज़ाइन है। तो इसमें क्या है, आपके पास जो चैम्बर है उस चैम्बर में आपके पास कुछ फैन टाइप स्ट्रक्चर इस तरह से ब्लेड लगे होते हैं। अब अगर मैं इसे क्या कहते हैं एक एंगल से देखूं, एक पर्टिकुलर, ये हमने एक टॉप व्यू बनाने की कोशिश की, उसके अलावा अगर मैं इसको पैरेलल इसका ड्रॉ करूं तो ये चैम्बर आपको इस तरीके से लग सकता है कि इसमें इस तरीके के एक ओरिएंटेशन में ब्लेड है। तो ये ब्लेड जब ओवरऑल ये जो व्हील है ये आपका इस डायरेक्शन में रोटेट करेगा, या मैं कहूँ कि यहाँ पर ये इस डायरेक्शन में रोटेट करेंगे, तो रोटेट होते हुए ये एयर के मॉलिक्यूल्स को नीचे की तरफ पुश करेंगे। अब इसके बाद ये कुछ जो होते हैं, ये तो होते हैं कि जो ब्लेड्स मूव करते हैं। इसके बाद कुछ ब्लेड्स ऐसे होते हैं जो इनके अपोजिट डायरेक्शन में लगे रहते हैं, अपोजिट ऑर्डर में अलाइंड होते हैं, ये स्टेटिक रहते हैं। तो उसके बाद ये यहाँ से मूव होने के बाद then again इसी ओरिएंटेशन में एक और रोटेटर आपके पास रहेगा जो फिर फर्दर जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं उनको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में थ्रो करेगा। एंड सिमिलरली ये जो हैं ये आपके स्टेटिक फिन्स हैं जो यहीं पर रहते हैं, जो मूव नहीं करते हैं। एंड आफ्टर सम स्टेजेस आपके कुछ मॉलिक्यूल्स एयर के चैम्बर के निचले पोर्शन में पहुंच जाते हैं। देन आपके पास यहाँ पर एक आउटलेट होता है जो कि ओवरऑल एक low pressure चैम्बर से कनेक्टेड है, और वो low pressure चैम्बर हमने अगेन Rotary Pump से बनाया। तो जब वहाँ पर एक low pressure होगा तो यहाँ पर जितने भी मॉलिक्यूल्स आएंगे वो दूसरे चैम्बर में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो ओवरऑल जो इससे ऊपर का हमारे पास चैम्बर होगा उस चैम्बर के अंदर हमारे पास एक वेरी low pressure क्रिएट हो जाएगा। Now let me tell you one thing कि आपने देखा होगा कि जो हमारे घरों में बेसिकली शीशे होते हैं, ठीक है, तो वो शीशा क्या है, एक तो सिंपल कांच होता है, कांच के पीछे हमेशा आपने देखा होगा कि रेड या ब्लू कलर में पेंट किया होता है। तो बेसिकली क्या होता है कि जो वो शीशा है उसके पीछे दूसरी डायरेक्शन में एल्यूमिनियम की कोटिंग की होती है।
तो वो एल्यूमिनियम की कोटिंग जो है वो इतनी पतली होती है कि अगर आप उसे हाथ से घिसे तो आप उस कोटिंग को हटा सकते हो। तो इसलिए उसको सेव करने के लिए एक थिक कलर की थिक कलर की उस पर कोटिंग कर देते हैं ताकि वो एक तरह से उसको प्रोटेक्ट कर दे। लेकिन वो जो है एल्यूमिनियम की इतनी पतली कोटिंग कैसे की जाती है? तो बेसिकली वो बड़े-बड़े चैम्बर्स होते हैं जिन चैम्बर्स के अंदर वेरी low pressure create किया जाता है। वेरी low pressure create करने के बाद क्या होता है कि अगर आप एल्यूमिनियम को एक हाई टेम्परेचर पे लेकर जाते हो तो एल्यूमिनियम के मॉलिक्यूल्स भी एयर के मॉलिक्यूल्स की तरह काफ़ी दूर तक ट्रेवल करते हैं। एंड उसमें अगर आप कोई भी कांच या कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रख दोगे तो एल्यूमिनियम के मॉलिक्यूल्स उस पर जाकर चिपक जाते हैं। तो इस तरीके से एक बहुत फाइन लेयर किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर इस तरीके से एल्यूमिनियम की बनाई जाती है और ओवरऑल इसी तरीके से ही जो आपके घरों में मिरर्स रहते हैं वो बनाए जाते हैं। अब दूसरी कंडीशन हमारे पास ये है कि ये जो low pressure है ये मेज़र कैसे किया जाए। तो low pressure को मेज़र करने का फिनोमिना हम पढ़ेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Hello everyone, I am Dr. Seema Thakran. Welcome to S. Chand Academy. I will be teaching you topics limit and continuity, differentiability, partial differentiation, tangents and normals, curvature, curve tracing and many more. Please like, share and, uh, subscribe S. Chand Academy and don't forget to press the bell icon for the future updates.
Welcome back to S Chand academy. Break पर जाने से पहले हमने डिस्कस किया था कि low pressure या एक हिसाब से पार्शियल वैक्यूम कैसे क्रिएट किया जा सकता है और उसकी एप्लीकेशन क्या है वो भी हमने सीखी। अब हमें ये जानना है कि हम low pressure को ओवरऑल मेज़र कैसे कर सकते हैं। तो जैसे कि हाई प्रेशर जो होता है उसके लिए कुछ गेज रहते हैं, तो low pressure को मेज़र करने के जो गेज हैं वो बनाना बेसिकली इतना इजी काम नहीं होता। सो उसके लिए कुछ खास साइंटिफिक स्किल्स या साइंटिफिक प्रॉपर्टीज़ का यूज़ किया जाता है। तो दो तरह के हमारे पास गेज हैं जो मोस्ट पॉपुलरली अवेलेबल हैं हमारे पास। एक हमारे पास होता है पेनिंग आयोनाइजेशन गेज। तो हमारे पास है पेनिंग आयोनाइजेशन गेज। तो ये low pressure को मेजर करने के काम आता है। पेनिंग आयनाइजेशन गेज में हमारे पास क्या है कि हमारे पास एक सेंट्रल रिंग होता है। ये रिंग जो है ये दोनों तरफ सराउंडेड होता है दो प्लेट से। जो प्लेट ओवरऑल हमारे पास हम कह सकते हैं कि these plate are cathodes and ये जो रिंग है जो कि एक बहुत पतला रिंग नहीं है, एक ये स्ट्रिप है, जिस स्ट्रिप को हमने रोल करके हमने एक रिंग बनाया है। तो मैं इसे थोड़ा सा इस तरीके से रिफ्लेक्ट करता हूँ एंड इसको हम कनेक्ट करते हैं and this is as anode. तो ये दोनों जो आपके पास प्लेट्स हैं ये एज कैथोड रोल प्ले करती हैं और ये जो रिंग है एज एनोड रोल प्ले करता है। इसके अलावा हम यहाँ पर मैग्नेट्स लगाते हैं। इसके साथ हम यहाँ पर ओवरऑल 2000 वोल्ट इतना हम हाई वोल्टेज यहाँ प्रोवाइड करते हैं एंड यहाँ एक गैल्वेनोमीटर अटैच करते हैं। अब इनके अंदर वैसे करंट का कोई फ्लो नहीं होना चाहिए, बट जितने भी यहाँ पर एयर मॉलिक्यूल्स होंगे एट low pressure जब वो आयोनाइज हो जाएंगे तो एयर में हमेशा कुछ ना कुछ आयंस प्रेजेंट होते हैं, बट हाई पोटेंशियल से हम जो बाकी मॉलिक्यूल्स हैं उनको भी आयोनाइज कर सकते हैं। तो इसमें जो भी मॉलिक्यूल होंगे हम उनको आयोनाइज करेंगे। तो आयोनाइज करने से क्या है कि उसके कुछ पार्ट्स इस प्लेट पे एंड कुछ पार्ट आपके पास इस रिंग के ऊपर आकर एक्युमुलेट हो जाएंगे। एंड because of that कि जो उसके एक पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट जो अलग-अलग होकर मूव हुए उनकी वजह से एक करंट का फ्लो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा। अब मेन बात यह है कि यहाँ जितने मॉलिक्यूल होंगे, ये जो करंट है वो यहाँ पर ओवरऑल इस वॉल्यूम में जितने मॉलिक्यूल्स होंगे उनकी प्रेजेंस पे डिपेंड करता है कि उनकी डेंसिटी कितनी है। सो, हम करंट मेजर करते हैं एंड करंट मेजर से हम जज करते हैं कि ओवरऑल यहाँ पर कितने एयर के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। मैग्नेटिक फील्ड लगाने का एक यहाँ खास पर्पस होता है कि जो भी चार्ज आपके पास इस डायरेक्शन में मूव करना चाहता है तो either this process will happen quite quickly, तो बहुत तेज़ी से ये प्रोसेस होगा क्योंकि ये चार्ज जो है वो अलग होते ही अपनी अपनी रिस्पेक्टिव प्लेट्स के ऊपर चले जाएंगे। तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जब वो किसी भी डायरेक्शन में जा रहे हैं तो उनका पाथ लेंथ बढ़ जाती है, वो स्पाइरल होते हुए दूसरे प्लेट की तरफ जाते हैं।
नाउ इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि इससे टाइम ओवरऑल इंक्रीज हो जाता है और हमारे पास ऑब्जर्वेशन के लिए एम्पल टाइम होता है कि हम ओवरऑल उस करंट को मेज़र कर सकें और अगला सिग्नल उससे आके ओवरलैप ना कर जाए। नाउ इन दिस वे एक लो वैक्यूम जो है वो इस तरीके से using Penning ionization gauge measure किया जाता है। अब Penning गेज के बाद हमारे पास एक होता है Pirani Gauge. अब Pirani Gauge किस तरीके से वर्क करता है, वो भी लगभग यही फिनोमिना कि गैस की डेंसिटी पे कोई प्रॉपर्टी बेस्ड है, वो हम उसमें वेरिएशन नोट करते हैं और उससे हम ओवरऑल जो low pressure है वो मेज़र करते हैं। तो इसके बाद हम देख रहे हैं Pirani Gauge. सो तो ओवरऑल Pirani Gauge में हमारे पास क्या है, it's one of the simplest kind of gauge. इसमें हम बेसिकली क्या करते हैं, हमारे पास है एक व्हीटस्टोन ब्रिज। तो व्हीटस्टोन ब्रिज आप जानते हैं कि एक आपके पास रेजिस्टेंस है, एक और आपके पास यहाँ पे रेजिस्टर है, यहाँ पर एक और रेजिस्टर एंड यहाँ पर आपके पास फोर्थ रेजिस्टर एंड यहाँ हमने एक गैल्वेनोमीटर अटैच किया है एंड ओवरऑल हम इसे एक वोल्टेज से कनेक्ट करते हैं। नाउ अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर हम दो चैम्बर क्रिएट करते हैं। One chamber is this and one chamber is this. तो ओवरऑल ये thermal conductivity of a gas इस फिनोमिना पे वर्क करता है। तो एक बेसिक सी बात यह है कि, आ, मान लीजिए कोई भी चीज़ हीटेड है और उसके आसपास बहुत ज़्यादा गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, तो वो गैस के मॉलिक्यूल उससे टकराएंगे और उसकी हीट को बाहर लेके चले जाएंगे, तो वो ऑब्जेक्ट जो है वो जल्दी ठंडा होगा। एंड सेकंड फिनोमिना में आप ये सोच सकते हैं कि कोई हीटेड चीज़ है पर आसपास गैस के बहुत कम मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं, लो लो pressure आपका वहाँ पर मेंटेन्ड है, इन that case आपके पास कम मॉलिक्यूल उस सरफेस से टकराएंगे और उसकी हीट को लेकर जाएंगे। तो कितना टेम्परेचर किसी ऑब्जेक्ट का कम हो जाता है इन अ पर्टिकुलर टाइम, उससे हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे पास उस एयर में कितने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। तो इसमें हमारे पास एक होता है रेफरेंस चैम्बर।
तो इस चैम्बर के रेफरेंस में हम मेज़र कर रहे हैं इसका जो भी टेम्परेचर है उसके रेफरेंस में। और यहाँ पर हम इसको जिस चैम्बर का हमें, अ, पार्शियल वैक्यूम की वैल्यू कैलकुलेट करनी है कि वो कितने मिली बार में है, ten to the power minus two, three, four कितने मिली बार में है, तो अगर हमें वो कैलकुलेट करना है तो हम इस एक रेजिस्टेंस को जो कि मेजरमेंट का आपका चैम्बर है उसको हम कनेक्ट करेंगे वैक्यूम के मेजरमेंट के लिए। नाउ यहाँ पर जितने भी एयर मॉलिक्यूल की प्रेजेंस होगी उससे हम इस फिलामेंट को किसी टेम्परेचर पे हाई टेम्परेचर तक लेकर जाएंगे। तो ये अपना टेम्परेचर जितना लूज करेगा, इसका टेम्परेचर में जितना वेरिएशन आएगा, तो उतना ही इस फिलामेंट का रेजिस्टेंस चेंज होगा। एंड जब इसका रेजिस्टेंस चेंज होगा तब ये जो आपके पास व्हीटस्टोन ब्रिज है उसमें ये जो गैल्वेनोमीटर है इनिशियली ये बैलेंस स्टेट में होता है। बैलेंस स्टेट मींस इस रेजिस्टर का और इस रेजिस्टर का ratio is equal to this and this resistance ratio. तो पहले ये इनिशियली बैलेंस स्टेट में होता है और जब इसका टेम्परेचर चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज की वजह से ओवरऑल यहाँ पर रेजिस्टेंस में वेरिएशन आएगा एंड रेजिस्टेंस में वेरिएशन की वजह से आपका जो बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है उसमें कुछ करंट का फ्लो शुरू होगा। तो इस तरीके से हम मेज़र करते हैं कि यहाँ पर कितने मॉलिक्यूल्स की डेंसिटी है जिनकी वजह से एक पर्टिकुलर टाइम में इतना टेम्परेचर में वेरिएशन आ गया। तो ये हमारे पास Pirani Gauge है जिससे हम low pressure जो है वो मेज़र करते हैं। एज ए समरी अगर हम इस लेक्चर में देखें तो सबसे पहले हमने डिस्कस किया कि physics एट low pressure की आपको क्या ज़रूरत है, physics एट low pressure कैसे अचीव किया जा सकता है। अचीव करने के मैटर में हमने सबसे पहले Rotary Pump उसको डिस्कस किया, उसके बाद हम आए Diffusion Pump पे। Diffusion Pump में ऑयल को डिफ्यूज़ करके हमने एयर मॉलिक्यूल्स को कैप्चर किया, लेकिन उसके साथ Rotary Pump भी आपका जुड़ा होता है। इसके बाद हमने Turbo Molecular Pump यूज़ किया। इस पंप का यूज़ हाई वैक्यूम अचीव करने के लिए किया जाता है। एंड फाइनली जब हमने कहीं पर पार्शियल वैक्यूम अचीव कर लिया है उसके बाद हमें उसे मेज़र करना ज़रूरी है। Low pressure को मेज़र करने के हमारे पास दो मेथड हैं। एक है Penning Gauge, जिसमें हम एक चैम्बर में कितने मॉलिक्यूल्स हैं उसके हिसाब से कितने आयंस क्रिएट होते हैं उनको मेज़र करके, उससे उस पर बेस्ड करंट को मेज़र करके हम एयर का low pressure मेज़र करते हैं। And second is our Pirani gauge, जिसके अंदर हम बेसिकली मेज़र करते हैं कि थर्मल कंडक्टिविटी जो है, जितने एयर मॉलिक्यूल ज़्यादा होंगे उतना वो हीट को किसी ऑब्जेक्ट से दूर लेके जाएंगे एंड उतना उसके रेजिस्टेंस में आपको वेरिएशन मिलेगा। तो उसको कैलिब्रेट करके सिस्टम को अपने अकॉर्डिंग हम मेज़र कर सकते हैं कि ओवरऑल कितना प्रेशर उस चैम्बर में है। I hope you like this video. अगर आप इस कंसेप्ट को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो एस चांद पब्लिशिंग की इस बुक को रेफ़र कर सकते हैं। इस बुक की ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और हम कनेक्टेड रहें इसके लिए बेल आइकन दबाइए। Take care, have a very good day.
All rights reserved. This video has been prepared for educational purposes only. No part of it may be reproduced or copied without the permission of the copyright holder.